Hello Friends, ये session आपके लिए बहुत important है अगर आप financially struggle कर रहे हैं अगर आपको लगता है कि आप मेहनत तो बहुत कर रहे हैं लेकिन जो आपको बैंक अकाउंट है न वो कुछ और ही कहानी कह रहा है अगर आपको ऐसा लगता है कि भगवान ने आपकी किसमत पैसे को लेके डैस से क्यों लिख दी तो ये session आपके बहुत ज़रूरी है इन सारे सवालों का जवाब आपको इसी वीडियो में मिल जाएगा So Hello Friends, मैं विवेक राठोर, author and neuropsychology expert आज का हमारा topic है कि Why You Are Not Making Money? देखे Friends, इसके लिए हमें समझना होगा कि वो क्या factors हैं जो हमारे monetary fate को decide करते हैं तो वो चार factors हैं जो आपके financial destiny को, monetary state को, financial condition को decide करते हैं The first factor is money and self image आप life में कितना पैसा बनाने वाले हो, कितना money making करने वाले हो ये सबसे ज़्यादा depend करता है आपकी self image के उपर Self image का मतलब आपकी खुद को लेके क्या धारना है खुद के बारे में आप क्या सोचते हैं जैसे हमारे mind में हर एक person को लेके एक image होती है ठीक उसी तरीके से हमारे mind में हम खुद को लेके भी हमारी एक image होती है तो अगर आपकी self image अच्छी है आप अगर एक high self image करी कर रहे हैं तो possibility है कि आप हर field में successful होंगे आप financially भी strong होंगे लेकिन अगर आप एक low self image करी कर रहे हैं तो आप हर एक field में struggle करेंगे and financially भी struggle करेंगे Second factor is money beliefs यह money beliefs क्या होती है देखिए money को लेके आपके mind में जो भी core thinking है जो अलग-अलग sources से आती है कई बार हमारे knowledge से आती है कई बार हमने जो सुन लिया उससे आती है तो money को लेके आपकी जो 3 सबसे important thinking है वो आपके money beliefs होते है तो अगर आपकी money belief negative है जैसे अगर आप इस तरह की money belief करी कर रहे है कि पैसा तो हाथ का mail है पैसा तो हमें खराब कर देता है पैसा तो बुराई की जड़ है अगर आप इस तरह की belief को carry कर रहे है तो आप कितनी भी महनत कर लोगा आप life में कभी भी rich नहीं होंगे क्योंकि हमारा brain कभी भी उस चीज को attract नहीं करेगा जिस चीज को आप unconsciously hate करते है तो आपको अपने money belief को समझना होगा उसको change करना होगा अब हम बात करेंगे उस third factor के बारे में जो हमारी financial destiny को decide करता है वो third factor है उसको बोलते है financial thermostate देखिए money को लेके ना हम लोग के माइंड में हम इसा एक number चलता है जैसे जैसे हम लोग AC का temperature set करते है इसको बोलते है वहाँ पर एक device होता है इसको बोलते है thermal thermostate बोलते है वो temperature का temperature decide करता है ठीक उसी तरीके से हम लोग के माइंड में एक number चलता है उसको बोलते है financial thermostate आप कभी भी देखना आप उतने ही amount का client या job attract करते है जो amount आपके माइंड में चल रहा होता है and this is the secret अगर आप उस numbers को change कर ले अगर आप अपने financial thermostate को change कर ले तो आपकी financial condition change हो जाएगी ये एक mental game है ये एक mental process है so this is step number 3 अब हम लोग बात करेंगे fourth factor की जो है कि हमारे जो mind की जो conditioning है money को लेके वो होती कैसे है उस पर depend करता है कि हम लोग की money reality क्या होने वाली है अब देखिए हमारे जो mind के जो conditioning होती है वो तीन तरीके से होती है first is verbal conditioning हम लोग की mind की conditioning 60% verbal conditioning होती है मतलब जैसा हम लोग सुनते है वैसा हम लोग मान लेते हैं जैसा आपके parents की thinking थी आपके जो भी early stage में जो भी आपके जो environment थी उसकी जो thinking थी उससे हमारे mind की conditioning हो जाती है यही reason है कि rich के बच्चे rich होते हैं और जो financially weak है जो poor है उनके बच्चे भी poor रह जाते हैं क्योंकि उनकी verbal conditioning weak होती है जो दूसरा तरीका होता है conditioning का उसको हम लोग बोलते है modeling modeling का मतलब की what did you see जैसा हम लोग देखते है वैसा हम लोग के mind की conditioning हो जाती है यह 20% role play करता है and third factor कुछ specific incident होते हम लोग की life में वो हमारे money belief को हमारे money blueprint को shape करते है इसका भी role 20% होता है तो जिस तरीके से हमारे mind की negative conditioning होई है ठीक उसी channel से हम लोग नई चीज़े सीख के जैसे अगर आप यह सुन रहे है तो अब आपके mind की फिर से conditioning हो रहे है यह positive conditioning हो रहे है जो आप चूज कर रहे है तो यह 4 factor है इन चारों पर work करके आप अपनी financial destiny आप खुद से लिख सकते है तो बहुत बहुत थैंक्यू आपने इस वीडियो को यहां तक अटेंड किया आपको अच्छा लगा तो इसको like कीजिए share कीजिए जो भी आपकी एक key learning है आप इसको comment कीजिए और अगर आप हमारे light sessions content करना चाहते है तो नीचे link है आप मारे community के part बनिए हम आपको वो opportunity भी share करेंगे बहुत बहुत thank you